Hello friends, good afternoon. आप सभी लोगों का स्वागत है फिर से एक बार मेरे channel life of Shivani Mitra के और एक नए ब्लॉग में और नई सुबह के साथ नए दिन की शुरुआत नए घर में। तो चलिए अब यहाँ पर देख सकते हो, मैं यहाँ पर मेरा जो ये वाला रूम था ना, तो सामने वाला छोटा सा एक रूम है, तो इसमें है ना बेड कवर ववर। और यहाँ पर आप लोगों ने जिस दिन मैं आई थी आप लोगों ने देखा था कि यहाँ पर बहुत ज़्यादा गंदा हो रखा था, दिशानी के पापा के कपड़े वपड़े दुनियादारी सब कुछ। तो सुबह से है ना मैंने बहुत सारे काम तो ऑफ कैमरा ही कर लिया था, क्योंकि दिशानी मेरे फ़ोन में देख रही थी कार्टून और मेरे पास एक ही फ़ोन है, तो इसी वजह से ना अगर उसको मैं नहीं देती ना तो वो मुझे कोई काम नहीं करने देती। तो यहाँ पर देख सकते हो ये जो ड्रेसिंग टेबल है तो इसका है ना पूरा एरिया बहुत ज़्यादा गंदा हो रहा था, तो वो सब कुछ मैंने साफ़ किया है। सारी चीज़ें मैंने अभी फ़िलहाल के लिए तो जमा दिया है, फिर बाद में मैं देखूँगी कि मुझे कैसे इसको जमाना वमाना है। अभी फ़िलहाल तो मैंने बस साफ़ सुथरा किया है और जमा दिया है। फिर यहाँ पर देख सकते हो सुबह सुबह मैं ना आज मैंने बनाई थी खिचड़ी, तो दिशानी के पापा का तो फेवरेट है खिचड़ी और साथ में मेरा ही, तो हम दोनों का ही ना पेट का हालत ज़्यादा कुछ सही नहीं था, तो इसी वजह से ना यहाँ पर सिंपल सिंपल मैंने खिचड़ी बना दी थी। और फिर जाके यहाँ पर मैं नहा धो के भी तैयार हो गई थी। तो सारे घर का जो सफाई है ना वो लमसम हो गई है, पूरे किचन को मैंने अच्छे से रगड़ रगड़ के धो लिया है। तो वो सब कुछ मैं इसलिए नहीं दिखा पाई क्योंकि मैंने आप लोगों को बताया है। तो यहाँ पर देख सकते हो दिशानी अभी सो रही है, उसने खिलौने से बहुत ज़्यादा खेला है और अब जाके वो सो गई है। अभी उसका उठने का टाइम है, पर मुझे देखने के बाद वो शायद उठ जाएगी। खैर मेरा भी सारा काम हो गया है आज का जो भी करना था, तो अभी है ना फ़िलहाल वो उठेगी तो फिर उसके साथ थोड़ा सा मुझे टाइम स्पेंड तो करना ही पड़ेगा, क्योंकि ना वो बहुत ज़्यादा अकेली फ़ील कर रही है। इतने दिनों से वो मतलब इतने लोगों के बीच में थी, तो अभी फ़िलहाल वो अकेली है, तो उसके साथ मैं खेल भी रही थी थोड़ा बहुत। और इधर देख सकते हो इतना सारा खिलौना होने के बाद भी ना वो पूजा घर से घंटी लेके खेलेगी। तो बच्चों को है ना कितना भी खिलौना दे दो क्यों ना, पर उनको है ना अजीबो चीज़ों से खेलना ही पसंद है, जैसे कि घर के बर्तन, पूजा का सामान, ये सारी चीज़ें, तो वही सब कुछ तो इसको मैं दिखा रही थी। और ये देखिए अभी सो के उठ गई है। तो मेरा तो सारा काम हो गया है। तो यहाँ पर मैंने दिशानी का नाइटी निकाल के रख दिया था, मैंने सोचा था पहनाऊंगी पर पहना नहीं पाई। और फिर यहाँ पर देख सकते हो मैं इसके खिलौने है ना समटाने के लिए ही आई थी, पर वो उठ गई है फिर से, तो इसी वजह से ना वो फिर से खेलने लग गई है। तो कुछ कुछ चीज़ें मैंने एक पॉलीथीन में भर दिया है। और इधर साइड कोने में आप लोगों को कुछ कपड़े दिख रहे होंगे, तो वो सारे कपड़े है ना गंदे थे, तो मैंने एक वॉशिंग मशीन में बहुत सारे कपड़े धो दिए थे, उसको मैंने सुखा दिए हैं, कुछ सुखा के लाई हूँ बाहर और बाहर से सॉरी, तो मतलब यहाँ पर है ना कपड़े बहुत सारे हैं और अभी भी मैंने कपड़ों को नहीं जमाया है। धीरे धीरे ही करूँगी सारा काम, मैं एक साथ नहीं इसलिए कर रही हूँ क्योंकि दिशानी को रखने वाला यहाँ पे कोई भी नहीं है और वो अकेली बिल्कुल नहीं रहती है। अगर रहती है तो उसको फ़ोन देना पड़ता है, वो खिलौने से भी नहीं खेलती। मैं सामने रहती हूँ तो खिलौने से खेल लेती है, थोड़ा सा नज़र से इधर उधर हुई तो वो रोने लगती है, तो मोबाइल देती हूँ, कार्टून देखती है तो फिर जाके उसका मन लगा रहता है। फिर यहाँ पर देख सकते हो दिशानी के पापा के कुछ कपड़े हैं और ये सारा सब कुछ मैंने धो के सुखा लिया है। तो बस अब इसको मैं फ़ोल्ड करके रख रही हूँ, प्रेस के लिए भी जाएगा ये सारे कपड़े। तो चलिए अभी इसको मैं जल्दी जल्दी से फ़ोल्ड कर लेती हूँ। तो फ्रेंड्स यहाँ पर सारे कपड़े वपड़े मेरे फोल्ड हो गए हैं। फिर यहाँ पर देख सकते हो बाहर का नज़ारा कुछ ऐसा है और यहाँ से ट्रेन बार बार जाती है आती है तो वो दिखता रहता है। तो ना कभी-कभी तो अच्छा भी लगता है पर कभी-कभी ना बहुत ज़्यादा डिस्टर्बेंस होती है, तो ये सब कुछ चलता रहता है। फिर यहाँ पर देख सकते हो दिशानी खेल रही है और फिर जाके मैं इधर आ गई हूँ अंदर, थोड़ी बहुत दिशानी के साथ बाहर घूम फिर के। तो किचन के कुछ बर्तन वर्तन इधर उधर पड़े थे तो वो सब कुछ मैं अभी धो दूँगी और किचन जो है वो साफ़ कर दूँगी। तो मेरा किचन जो है ना रेंटेड हाउस है तो बहुत ही छोटा है, मेरे हिसाब से बहुत छोटा किचन है मेरा। तो इसी वजह से ना मुझे ना चीज़ें मैनेज करने में बहुत ज़्यादा परेशानी होती है। जैसे कि ये काउंटर टॉप है ना मेरे लिए बहुत छोटा है, तो इसको है ना मैं एक दिन ऑर्गेनाइज़ करूँगी और फिर जाके आप लोगों के साथ शेयर भी करूँगी। तो अभी फ़िलहाल तो मेरा काम चल रहा है तो चलने दीजिए यहाँ पर। और बस यहाँ पर कुछ बर्तन वर्तन थे तो वो सब कुछ धोऊंगी। और आज है ना मैंने सारे जो बर्तन स्टैंड के जितने भी बर्तन दिख रहे हो ना वो सब कुछ मैंने धो दिया था, क्योंकि बहुत ज़्यादा चिपा हो गया था पूरा घर का बर्तन, तो वो सब कुछ मैंने एक एक बार फिर से धो लिया था। तो फिर जाके यूज़ करने में अच्छा लग रहा है, नहीं तो फिर यूज़ करने में परेशानी आ रही थी क्योंकि चिपचिपा हो जाता है, कुछ दिनों से बर्तन रखे रहते हैं। तो फिर देखिए यहाँ पर दिशानी आ गई है और अभी है ना दिया बत्ती करने का टाइम भी हो गया है, तो अभी मैं पूजा कर लूँगी थोड़ा सा और ज़्यादा नहीं करूँगी क्योंकि मुझे पूजा घर भी पूरा अच्छे से साफ़ करना है, एक साथ मैं कुछ भी नहीं कर पा रही हूँ यहाँ पर। नहीं तो फिर अगर दिशानी को कोई रखने वाला हो तो ये काम मैं झटपट कर लेती हूँ, पर यहाँ पर कोई नहीं है तो मुझे ही मैनेज करना पड़ेगा। फिर मैं देखिए यहाँ पर दियाबत्ती करने के बाद दिशानी को तैयार किया है और पूरे घर में ना धुआं धुआं हो गया है धूप का, तो इसी वजह से ना ये जो वीडियो आप लोग क्लिप देख रहे हो ना, तो ये थोड़ा सा धुंधला लग रहा है क्योंकि धुआं था पूरे घर में। फिर यहाँ पर दिशानी को तैयार की हूँ और मैं खुद भी तैयार हो गई हूँ। अब लेके जाऊँगी थोड़ा सा दिशानी को बाहर घुमाने, तो उसको भी अच्छा लगेगा। और दिशानी को है ना, मैं जब बाहर लेके जा रही थी ना घुमाने, तो उसने सोचा हम लोग फिर से जा रहे हैं, तो इसी वजह से ना उसने बड़ा वाला बैग पकड़ा और बोल रहे ये बैग लेके चलो। तो देखिए अभी जाने के लिए कितना बहुत ज़्यादा एक्साइटेड है। तो फिर यहाँ पर देख सकते हो हम लोग आ गए हैं और अभी सीधा हम लोग रिलायंस आए हैं। मुझे ना कुछ सामान चाहिए था तो वही सब कुछ लेने आई थी मैं, पर मुझे मिला नहीं था यहाँ पर, मुझे लोकल शॉप से ही लेना पड़ा था। पर यहाँ पर आई हूँ तो एक दो चीज़ें तो लेके ही जाऊँगी। पर यहाँ पर आने के बाद है ना, दिशानी पहले जब यहाँ पे लास्ट टाइम I थी तीन महीने पहले, तो उस टाइम है ना इसको इतना अच्छे से चलना वलना नहीं आता था। तो देखिए आज है ना दौड़ रही है, भाग रही है और उस वो है ना कंट्रोल में ही नहीं आ रही थी बिल्कुल भी, बस भागी जा रही थी, भागी जा रही थी। और उसको है ना फेविकोल चाहिए था, फेविकोल का डब्बा, उसके लिए बहुत ज़्यादा चीख रही थी, चिल्ला रही थी। उसको वो बोतल पसंद आया शायद, हो सकता है, तो इसी वजह से वो उसी को लेगी फेविकोल का डब्बा। तो मैं उसको छुड़वा रही थी। फिर जाके हम लोग सामान वामान लेके बाहर निकल आए थे, पर वो रो रही थी। और देखिए अभी है ना वो मेरा पर्स लेके खड़ी है, उसको पर्स से पता नहीं कितना लगाव है। फिर जाके पर्स लेके सीधा देखिए रिटर्न फिर जा रही है अंदर, तो मैं उसको पकड़ के ला रही थी, सीधे चली जा रही है दोबारा से, और ऐसे बार बार कर रही थी। तो बहुत ज़्यादा ज़िद्दी हो गई है दिशानी अभी। फिर यहाँ पर से हम लोग घूम फिर के आ गए थे कुछ पेट पूजा करने। तो यहाँ पर देख सकते हो यहाँ पर मिल रहा था डोसा, और ये डोसा है ना मेरा बहुत ज़्यादा फेवरेट है, ये लोग बहुत अच्छा बनाते हैं और बहुत ही टेस्टी बनाते हैं। वैसे तो मुझे कोई चीज़ अच्छी नहीं लगती है, मेरा स्वाद ही कुछ ऐसा है कि मुझे अचानक से हर कोई चीज़ अच्छी नहीं लगती है, पर ये जो डोसा था ना बहुत ही टेस्टी था सच में। मैं बहुत जगह पे खाई हूँ पर इतना टेस्टी मुझे कहीं पे भी नहीं मिला था। पर यहाँ पर बन रहा था उत्तपम और इधर इडली ले लिया था, और मैंने यहाँ पर बटर प्लेन डोसा ले लिया था, और दिशानी के पापा ने लिया था मसाला डोसा। तो मैं थोड़ा सा टेस्ट कर रही थी, पर इससे भी ज़्यादा है ना मुझे तो मतलब प्लेन डोसा अच्छा लगता है, मसाला डोसा मुझे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता है। शुरू से ही मैं प्लेन क्रंची वाला डोसा खाती हूँ, तो वही खा रही थी। फिर डोसा वोसा खाने के बाद हम लोग आ गए थे थोड़ा सा यहाँ पर सोडा पीने। तो यहाँ का सोडा भी बहुत ज़्यादा टेस्टी था। और दिशानी है ना क्या करेगी क्या नहीं करेगी कुछ भी नहीं समझ रही थी, बहुत ज़्यादा मतलब परेशान कर रही थी। फिर देखिए यहाँ पर उसको है ना रास्ते में पैदल चलना था दिशानी को, तो ऐसे करके ही वो परेशान कर रही थी। फिर यहाँ पर आ गए थे डोसा पीने के बाद गन्ने का जूस पीने। फिर यहाँ से गन्ने का जूस पीने के बाद हम लोग जाएंगे सीधे घर। तो देखिए दिशानी है ना सब लोगों के सामने है ना उसकी बात मैं नहीं मान रही थी, तो मेरा बाल पकड़ रही थी। तो ऐसे करिए आजकल पता नहीं बहुत ज़्यादा बदमाश हो गई, इसको सुधारना पड़ेगा।
डायरेक्टली वो सब लोगों के सामने मेरा बाल पकड़ लेती है। तो चलिए अब घर पहुंचते हैं।
तो फ्रेंड्स अभी फाइनली हम लोग पहुंच गए घर, घूम फिर के बहुत देर तक घूमे फिरे। फिलहाल तो ये बैठी हुई है और देखिए वॉच को पहन रही है पैरों के अंदर, ये देखो मम्मा हाथ में पहनते हैं, हाथ में, हाथ में, हाथ में पहनते हैं, कलाई में। <laughs> दिखाने भी नहीं देगी, ऐसे परेशान करे। तो अभी फ़िलहाल तो हम दोनों का पेट भरा हुआ है। सोच रही थी कि मैं क्या बनाऊंगी खाने में, तो यही सोच सोच के फिर दिशानी के पापा मुझे बोल रहे थे चलो पहले तो घूम के आते हैं थोड़ी देर, दिशानी को भी घुमा के लेके आते, पूरा दिन अंदर ही थी। तो इसी वजह से ना हम लोग फिर गए थे थोड़ी सी घूमने, और वहाँ पे जाके आप लोगों ने तो देखा ही है, हम लोगों ने खा लिया था इडली डोसा। तो इसी वजह से ना अभी तो मेरे तो पेट में बिल्कुल भी जगह नहीं है, मेरे लिए इतना ही बहुत था। और मम्मी गिरा मत, टूट जाएगी। पेटी पिट्टी हवे तुम्हार, पिट्टी हवे, मजाक करिए। इतने से में क्या होगा, ज्यादा चाहिए।
इतने से में कितने हैं ये देखो जरा।
वो वॉच उठा के दो ना, गिरा रही है बार बार।
बीस पेज है, बीस पेज है ये।
मम्मी पापा के ऊपर गुस्सा करके मेरा वॉच गिराएगी तो फिर मेरा ही नुकसान होगा ना।
फू।
ऐटा नाओ देखो इतने सारे खिलौने हैं दिशानी, ऐसे मैंने ना दिखाया इसीलिए नहीं था क्योंकि ना दिशानी मेरे फ़ोन में कार्टून देख रही थी और मेरे पास एक ही फ़ोन है, तो मैं काम कर रही थी, नहीं तो फिर उसको फ़ोन नहीं देती ना तो वो मुझे काम भी नहीं करने देती। खिलौने से इसका है ना थोड़े टाइम बाद है ना इसका मन भर जाता है, फिर उसको फेंक के वो अभी देखिए फ़िलहाल देखा बोरोलिन लेके ये हमेशा ऐसे ही करती है। तो अभी चलिए मैं जाती हूँ किचन में और देखती हूँ अभी फ़िलहाल मैं क्या करूँगी। तो दोपहर में जो खिचड़ी मैंने बनाई थी ना वो तो रखी हुई है, और यहाँ पर है दिशानी का दूध। बर्तन भी मैंने सारे धो लिए थे, तो मेरे पास इतना ज़्यादा कोई काम है नहीं खास। अभी बहुत सारे काम है पर वो अभी के लिए नहीं है, वो मैं बाद में करूँगी। और इस रूम में क्या हाल है, ये रूम भी साफ़ सुथरा है। और ये देखिए पेंट ला के रख दिया है।
तो कल मुझे थोड़ा सा और सफाई करनी है। आज मैंने जैसे तैसे करके ड्रेसिंग टेबल वगैरह साफ़ कर लिया था थोड़ा थोड़ा करके, और यहाँ पे करना है मुझे साफ़। तो चलिए अभी फ़िलहाल तो मैं चेंज कर लेती हूँ और फिर जाके मैं आप लोगों के साथ।
तो फ्रेंड्स, मैं रात को सोने से पहले दिशानी का बोतल वोटल सब कुछ साफ़ करती हूँ। साफ़ वाफ करके उसको गर्म पानी से एक बार ठंडे पानी से साबुन से धो के फिर जाके उसको सुखा के रखती हूँ, ताकि मुझे अगर रात को उसको दूध पिलाना हो तो भी साफ़ बोतल मिले, और सुबह भी अगर वो कभी-कभी रात को नहीं पीती है तो सुबह भी डायरेक्टली मुझे साफ़ बोतल मिले, ज़्यादा लोड ना हो। इसी वजह से मैं रात को कुछ कुछ काम करके रख देती हूँ दिशानी के वजह से। तो यहाँ पर वही सब कुछ मैं कर रही हूँ। और घर के काम तो अभी भी इतने पड़े हुए हैं ना कि मैं कहाँ से करूँ कहाँ से नहीं करूँ, कुछ भी समझ में नहीं आ रहा, पर धीरे धीरे करना ही पड़ेगा सब कुछ। घर के काम तो कभी ख़त्म होने वाले हैं ही नहीं। और मुझे है ना थोड़ा सा साफ़ सफाई में मुझे ज़्यादा वो है, मेरे से भी साफ़ सफाई लोग होंगे पर मुझे मेरे हिसाब से जब तक काम ना हो ना तब तक मुझे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता है। तो वही सब कुछ मैं कर रही थी यहाँ पर। और धीरे धीरे सब कुछ किचन का ये जो काउंटर एरिया है और सामने का जो स्लैब है वो सब कुछ तो मैंने अच्छे से धो लिया है और चम चमक भी रहा है, आप लोगों को दिख भी रहा है, तो वो सब कुछ मैंने धो लिया है। वैसे गंदा नहीं था, बस चिकना हो रहा था। फिर यहाँ पर दिशानी को मैंने दूध वूध पिला के पहले ही सुला दिया था। अब उसके खिलौने विलौने सब कुछ जगह पे रख के पूरा बेड वेड साफ़ करके फिर जाके सोने की तैयारी है। फिर मतलब बहुत सारे काम तो सुबह से मैंने किया है और थक भी गई हूँ थोड़ा बहुत, तो बस यही चलता रह रहा है। घर पे आने के बाद तो इतने सारे काम होते हैं। और ये मेरी प्रॉब्लम नहीं है, ये सारी औरतों की प्रॉब्लम है। घर से अगर कहीं जाओ ना, कितना भी समटा के जाओ, पर घर पे आने के बाद ढेरों काम आपके इंतज़ार करते ही है और उसे करना भी पड़ता है। तो कहीं घूमने भी जाओ ना तो दिमाग में यही टेंशन लगी रहती है कि घर पे जाने के बाद बहुत काम है। तो फ्रेंड्स, आज का वीडियो मैं यहीं पे एंड करूँगी। आप लोगों को अगर मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक, कमेंट, शेयर ज़रूर करें। फिर मिलूंगी एक नए ब्लॉग में, तब तक।